हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके चेहरे पर पड़े हुए छोटे छोटे दाने यानी टीनी बम्प्स को दूर कर आपकी स्किन को टाइट और ग्लोइंग बनाएगा। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है या फिर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स होते हैं, छोटे छोटे दाने होते हैं, उसे दूर कर आपकी स्किन को टाइट, ग्लोइंग और बेदाग बनाएगा, क्योंकि ये नुस्खा आपके चेहरे पर पड़े हुए दाग धब्बों को भी लाइटन करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल आयुर्वेद के हेल्थ एंड ब्यूटी सीक्रेट में, जहां पर आपको मिलती हैं बहुत सारे beauty and hair care tips. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि टीनी बम्प्स क्या होते हैं। गाइस, इस तरह से छोटे छोटे दाने जो अक्सर हमारे मत्थे पर, ठुट्टी पर, नोज़ पर और कई बार हमारे चीक्स पर आ जाते हैं और ये जल्दी से ठीक नहीं होते हैं। काफ़ी टाइम तक इसी तरह छोटे छोटे दाने पड़े रहते हैं और कई बार ये पक जाते हैं और कुछ दाने ऐसे होते हैं जो ना पकते हैं, ना ठीक होते हैं और ना ही वे बढ़ते हैं। तो इस तरह की समस्या को दूर करने के लिए ही मैंने ये toner आज के वीडियो में शेयर किया है। और ये टीनी बम्प्स की प्रॉब्लम किसी की भी हो सकती है, टीनेजर्स को भी हो सकती है और उसकी बड़ी उम्र वालों को भी हो सकती है। किसी किसी को ये दाने इस तरह से छोटे छोटे रेड कलर के होते हैं और किसी किसी को वाइट कलर के ये छोटे छोटे दाने होते हैं और इसकी वजह से हमारी जो स्किन है वो क्लियर नहीं रहती है। सो गाइज, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल एंड इंटरेस्टिंग है, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगता है, ज़रा भी वैल्यूएबल लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। इससे हमें ढेर सारी इंस्पिरेशन मिलती है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाने के लिए। चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। कोई सवाल सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए फ्रेंड मैंने यहाँ पर लिया है तुलसी की पत्ती। तो हमें यहाँ पर बीस से पच्चीस तुलसी की पत्तियाँ ले लेनी हैं। तुलसी की पत्तियों में anti bacterial, anti fungal properties होती है जो हमारे चेहरे के दानों को, दाग धब्बों को मिटाने में बहुत ज़्यादा कारगर है। स्किन के इन्फेक्शन को दूर करने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। जिनकी स्किन में बहुत ज़्यादा जलन होती है उनके लिए भी तुलसी की पत्तियाँ बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं, क्योंकि इसमें कूलिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती है। साथ ही फ्रेंड, तुलसी की पत्ती जो होती है हमारे लिए anti aging का भी काम करती है और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है इसमें, जिससे हमारे स्किन को ये क्लीन क्लियर करता है। हमारे स्किन में किसी तरह का बैक्टीरिया, किसी भी तरह के फंगल इन्फेक्शन, किसी भी तरह के pimple, एक्ने, दाने वगैरह नहीं होने देता। साथ ही तुलसी की पत्तियों का जो रस होता है वो हमारे चेहरे पर पड़े हुए किसी भी तरह के दाग धब्बों को धीरे धीरे करके लाइटन कर देता है और हमारे स्किन को बहुत ग्लोइंग और टाइट बनाता है। तो मैंने यहाँ पर बीस से पच्चीस ताज़ी तुलसी की पत्तियाँ ले ली हैं, तो आपको इसी तरह से बीस से पच्चीस ताज़ी तुलसी की पत्तियाँ ले लेनी हैं। उसके बाद हम इसको क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो इसको पीस कर इसका पेस्ट तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड, तुलसी की पत्तियों को क्रश करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है बट्टा, जिस पर हम चंदन घिसते हैं। तो उस पर रखकर मैं किसी चीज़ की हेल्प से इसको क्रश कर लूँगी। आप किसी भी चीज़ की हेल्प से इसको क्रश कर सकते हो या फिर पीस कर इसका पेस्ट तैयार कर सकते हो। तो मैंने इसको क्रश कर लिया है। उसके बाद मैं इसको स्क्वीज करके इसका जूस निकाल लूँगी। इसके लिए मैंने एक क्लीन बाउल लिया हुआ है।
और इस इस पेस्ट को मैं स्क्वीज करके इसमें जितना भी रस निकलेगा वो पूरा तुलसी की पत्तियों का रस मैं निकाल लूँगी। हमें लगभग एक चम्मच तुलसी की पत्तियों का रस चाहिए। तो आप किसी भी तरीके से तुलसी की पत्तियों का एक चम्मच रस निकाल लीजिए। तुलसी की पत्तियाँ बहुत ज़्यादा औषधीय गुणों से परिपूर्ण होती हैं। ये हमारी सेहत और सौंदर्य दोनों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होती हैं। साथ ही सर्दी जुकाम खांसी के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। साथ ही हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी तुलसी बहुत ज़्यादा कारगर होती है। तो हमने यहाँ पर तुलसी की पत्ती को स्क्वीज करके इसका रस निकाल लिया है। तो आपको एक चम्मच तुलसी की पत्ती का रस ले लेना है। तो मैंने यहाँ पर लगभग आधा चम्मच तुलसी की पत्ती का रस ले लिया है। तो उसके बाद नेक्स्ट चीज़ फ्रेंड मैं यहाँ पर ले रही हूँ रोज़ वाटर। रोज़ वाटर में भी anti aging प्रॉपर्टीज होती है, साथ ही स्किन मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज होती है। तो जितना मैंने तुलसी की पत्तियों का रस लिया है उसका दस गुना मैं इसमें रोज़ वाटर ऐड करूँगी। सिर्फ रोज़ वाटर ऐड करना है और कुछ भी इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक चम्मच अगर तुलसी की पत्तियों का रस हमने लिया है तो यहाँ पर हम दस चम्मच रोज़ वाटर लेंगे। ये चेहरे के टीनी बम्प्स को यानी छोटे-छोटे दानों को दूर करने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। समर में आप इसको यूज़ करते हैं तो भी ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। जिनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है उनके लिए भी ये नुस्खा बहुत ज़्यादा कारगर है। साथ ही जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है उनकी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसे ड्राई, नॉर्मल, oily skin सभी तरह की स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। जिनके चेहरे पर pimple एक्ने है, टीनी बम्प्स है, वह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जिनकी स्किन नॉर्मल है वह भी चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये स्किन को हाइड्रेट करने में, इस पोर्स को टाइट करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद बन जाता है हमारा ये toner, जो कि हमारे चेहरे के छोटे-छोटे दानों को दूर करने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो चलिए जान लेते हैं इस toner को हमें कैसे यूज करना है। तो फ्रेंड, इस toner को आप किसी स्प्रे बॉटल में भर लीजिए और उसको आप फ्रिज में रख दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो आपको स्प्रे करके अपने पूरे चेहरे पर इस toner को लगा लेना है। स्प्रे करके ऐसे ही छोड़ देना है, आपको इसको धुलने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ी देर में ये सूख जाता है। अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप इसको ऐसे ही फ्रिज में ठंडा कर लीजिए किसी बाउल में रखकर। उसके बाद रुई की हेल्प से इस तरह से आप इसे अपने पूरे चेहरे पर लगा लीजिए। जहाँ पर दाने हैं वहाँ पर भी आप अपने चेहरे पर इसको अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। दो तीन बार इसी तरह से करके आप इसको अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और ऐसे ही छोड़ दीजिए। दिन में कम से कम दो बार इस toner का आपको अपने चेहरे पर यूज करना है। एक हफ्ते तक आप इसको यूज कीजिए, आप देखेंगे आपके चेहरे के जो छोटे-छोटे दाने हैं वह धीरे-धीरे ठीक होने लगेंगे। साथ ही स्किन टाइट होगी, स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आएगा। अगर आपके चेहरे पर pimple एक्ने के दाग धब्बे हैं तो वह भी धीरे-धीरे लाइटन होने लगते हैं। और अगर आपकी स्किन लूज हो रही है तो ये उसको टाइट करता है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो उसको भी ये दूर करने में हेल्प करता है। साथ ही स्किन को हाइड्रेट करता है। जिनकी स्किन पर गर्मियों में जलन होने लगती है उनके लिए भी ये toner बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसको फ्रिज में ठंडा करके आप अपने चेहरे पर लगाइए, आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा कूलिंग फील होगी, बहुत ज़्यादा कूल करेगा आपकी स्किन को अंदर तक। तो इसको जिनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा दाने हैं वो दिन में दो बार ज़रूर यूज करें। जिनकी स्किन नॉर्मल है बट वहीं अपनी स्किन को हाइड्रेट करना चाहते हैं, स्किन को टाइट करना चाहते हैं, पोर्स को मिनिमाइज करना चाहते हैं, तो दिन में एक बार इसको ज़रूर यूज़ करें। लेकिन इस toner को आप ठंडा करके यूज करते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इस तरह से किसी कांच की शीशी में या फिर किसी स्प्रे बॉटल में भरकर आप इसको फ्रिज में रख दीजिए और आप इसको एक हफ्ते से लेकर पंद्रह दिनों तक के लिए स्टोर कर सकते हो। लेकिन कोशिश करें कि आप इसे सिर्फ एक हफ्ते के लिए ही बनाएं और उसको यूज़ करें। जब वो ख़त्म हो जाए तो आप फिर से नया बना लीजिए। जितना ज़्यादा आप ताज़ी चीज़ों का यूज करते हो उतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड आई होप कि आपको आज की ये यूजफुल वीडियो पसंद आई। ज़रा भी वीडियो हेल्पफुल लगे, ज़रा भी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें। इससे हमें इंस्पिरेशन मिलती है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लाने के लिए। हम और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं और भी ज़्यादा अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लाते हैं। तो हमारी मेहनत को अप्रिशिएट करने के लिए वीडियो लाइक जरूर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं। कोई सवाल सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। अब मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए thanks watching, take care, bye bye.